तो पिछली बार हमने कुछ लोड केसिस देटेल्स किये थे जैसे की तो इस लेक्चर में हम देखेंगे के हम लोड कॉंबिनेशन कैसे डिफाइन कर सकते है तो इसके लिए हमें फिर से लोड केस डीटेल्स में जाना है फिर में जाना है एड में तो यहाँ पर हमें प्राइमरी में नहीं डिफाइन कॉंबिनेशन में जाना है तो उसके बाद जो मैंने यहाँ पर आपको वर्ड फाइल दिखाई थी इस तरह से आपको एक वर्ड फाइल रेडी रखनी है उसमें कुछ load combinations इस तरह से आपको text में रखने है ताकि आप copy कर सके इसमें तो सबसे पहला है इसमें dead load और उसका number है 5050 इसको copy करके यहाँ पे हम paste करेंगे control भी number हम देंगे यहाँ पे 50 और फिर हम सभी dead load यहाँ से input कर देंगे self weight, slab load, floor finish, wall, sunk, OHT, LMR यहाँ input कर देंगे और add कर देंगे फिर हम देखेंगे यहाँ पे 50 इत नमबर में dead load के सभी load combinations हमने input कर लिए वैसे ही हम यहाँ से dead load plus live load यह 51 नमबर में 52 में dead plus seismic load in x direction seismic load in x direction and dead load dead load में से यह x direction का load हम minus कर रहे हैं वैसे ही है सभी load combinations हम यहाँ पे input कर देंगे और इस तरह से हम load combinations define करेंगे पयाँ प्राम्ट प्राप्ट कर देंगे प्राइब बॉपड़ में यहाँ झावड़ी यहाँ प्राइब प्राइब आप जायाँ प्राइब कर देंगे झाल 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 फिर यहाँ पर डेड़ लोड माइनस एक्यू एक्स है तो यहाँ पर नंबर फिफ्टीन है लोड केश फिफ्टीन है तो यहाँ पर लोड केश फिफ्टीन में हम माइनस वन रख देंगे और एड़ कर देंगे वैसे ही हम बाकी के लोड में डिफैन कर देंगे झाल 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 है झाल झाल है झाल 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 झाल